दोस्तो लंबाई वा बोडी बनाने के लिए यह जरूरी है कि शरीर में ग्रोथ हार्मोंस की मात्रा अधिक हो और ग्रोथ हार्मोंस बढाने के लिए ऐसे पोशक तत्वों की आउशकता होती है जो शरीर में ग्रोथ हार्मोंस बढाए यह सभी पोशक तत्व हमें रोज के खा और यह शेरिर के विकास के लिए सूपर ग्रोथ फर्मूला है तो इस वीडियो में हम ग्रोथ ओन में पाए जाने वाले पोशक तत्व के बारे में थोड़ा डीटेल से जानेंगे वह इसके सेवन का सही तरीका जानेंगे आता वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें ग्रोथ पोशक तत्व जिसे शीला जीत करते हैं पाय जाता है शीला जीत अर्थात ऐसा कोई रोग नहीं जिसे यह जीत न सके बहुत से लोगों की यह सोच रहती है कि यह केवल पूरुष शक्ति बढ़ाता है लेकिन इसके और भी कई फायदे है यह शेरिर में खून की कमी दूर कर जाता है क्योंकि इसमें आईरन पाय जाता है यह शुक्र दातु को बढ़ाता है शुक्र दातु के बढ़ने से लंबाई भी बढ़ती है और बोड़ी भी बनती है ग्रोथ और पावरफुल पोशक ततों की बात करें तो इसमें शालम मिश्री यह शालम पंजा पाय जाता है सालम पंजा आयरुवेदिक ओशदी है जो रस दातों को बढ़ाता है या ओशदी बलदायक और रंग केस इंद्रियो ओजस आधी को बढ़ाता है या शेरिल को हश्ट पुष्ट करता है वा हड्डियों को मजबुती देता है वा उनका विकास करता है जिससे लंबाई का भी विकास होता है ग्रोथ ओनके और पावरफुल पोशक तातों की बात करें तो इसमें सपेद मुष्ट पाई जाती है सपेद मुष्ट शुक्र दातों को बढ़ाने या मजबुत करने और शारीर कमजोरी दूर करने के लिए बहुत समय से ही उप्योग में लाई जाती रही है सपेद मुशली मसल समान्स को बढ़ाने के लिए भी बहुत ही लापदायक है जिससे बोड़ी भी बनती है चुकि सपेद मुशली के सेवन से शुक्र दातू की बड़ोतरी होती है जिससे लंबाई भी बढ़ती है ग्रोथ ओन के और पावरफुल पोशक तत्व की बात करें तो इसमें कोज बीच पाए जाता है कोज बीच पुर्षों के लिए तो फाइदे मंद है ही महिलों के लिए भी बहुत फाइदे मंद है कोज के बीज में बहुत से पोश्टिक तत्व पाय जाते हैं जिसमें केलशियम, पोटेशियम, नियासियम, मेगनेशियम, फासफोरस, जिंक वा आईरण जिससे पोश्टिक तत्व मुक्षे है कोज भी शरीर में डोपामाइन के इस तरको बढ़ाते हैं जिससे शरीर में human growth hormones अर्थात HGH की मात्रा बढ़ती है जिससे लंबाई भी बढ़ती है वो बोडी भी बनती है यदि HGH की मात्रा शरीर में कम होगी तो शरीर का विकास भी रुख जाता है इसी प्रकार इसमें दो और महत्रत्पुन वा शक्तिशाली तत्व होते हैं अश्वगंदा वा श्चतावरी दोनों शरीर को टाकत देते हैं एवं आलव स्थाकान आधी को दूर करते हैं रोक परतिरोधक शमता को बढ़ाते हैं हड़्ियों के गनत्व को बढ़ाते हैं और हाइड अर्थात लंबाई का भी विकास होता है तथा यह अनिधराइक की समझ्या को दूर करते हैं जिसे शेरिर में हूमन ग्रोथ हार्मोंच का लेवल बरता है और जब शेरिमें हमन ग्रोथ हार्मोंच अर्थात एज्जी एज की मातर बरती है तो हाइड भी तेजी से से बर्टी है वह श्रीर का विकाद भी होता है वह मसल्स मांत का निरमान भी होता है इसी प्रकार गोट उन में तीन ओर खासतो पाएं जाते हैं जो इस केपसुल में मिलाई गई सभी उषदियों के पौवर को बढ़ा देते ऐं इसमें उन तीनों खासतो की बात करें तो वे है आउला बहेडा और हरड अर्थात ये तीन फल जिसे त्रिफला कते हैं इसे आयुर्वेद में माह ओशदी कहा जाता है इसके गुनों की बात करें तो ये शरीर की पाचन शक्ति बढ़ाता है वा भूग को बढ़ाता है दोस्तो लंबाई वा बोड़ी बनाने के कुट्व मिल पाए जो लंबाई वा बाड़ी बनाए इसी प्रका ग्रोथ को उनके पावरफुल पोशक्तात्यों की और बात करें तो इसमें विदारी कंद पाए जाता है हायुर्वेद में विदारी कंद में इसनिक्द शीतल शुक्र वर्दक इस्तनी वर्दक बलकारक बनाता है वह मसल्स मांच को बनाकर बोडी बनाता है दोस्तों शेरी में खून की कमी होने पर शेरीर का विकास नहीं हो पाता है विदारी कंद खून की कमी दूर कर तेजी से शेरीर का विकास करता है दोस्तों अब हम ग्रोथ ओन के सेवन का सही तरीका भी जान लेते हैं तो इसके सेवन के लिए आप एक छोटा चमच पाउडर सुबह दूद के साथ और एक छोटा चमच पाउडर रात में सोते समय दूद के साथ सेवन करे यदि आप इस पाउडर का पूरा लाप पाना चाते हैं तो इसके सेवन के साथ साथ आप हाइड बढ़ाने वाली exercise भी जरूर करें जिससे शेरी में growth hormone की मात्रा बढ़े और शेरी में growth hormone की मात्रा बढ़ेगी तो शेरी का विकास भी तेजी से होगा कौन सी exercise करना है उन वीडियो के playlist की link आपको वीडियो के लाश्ट में end screen में मिल जाएगी या नीचे description box में भी उन वीडियो के playlist की link आपको मिल जाएग वहाँ से आपको वीडियो देख सकते हैं